तो दोस्तो आज भारत के लिए एक बहुत ही बढ़ी और महत्पून अबदे निकल के सामने आई है और जिस बात का डर्था भाही हुआ है क्योंकि अमेरिका ने एक भारतिये सिपेंग कमपनी के उपर पृतिवंद लगा दिया हो और या कमपनी अब बलेकलिस्ट कर दी है अम प्राइस केप लगाया था जो की साट डॉलर पर बेरल का था और जी सेवन का कहना था कि जो भी देश साट डॉलर पर बेरल से उची कीमत में रूस का कच्छा तेल लेगा उसके हुपर हम प्रतिवंद लगाएंगे और हमारे जहाज और हमारी इंसुरेंस सुविदा को उस प्राइस के लिए हमारे द्वाराम प्रदान नहीं किया जाएगा और अमेरिका और पश्चमी देशओं ने खूब भारत को मनाया कि भारत इस उयल क्यैप को मानें परणतु भारत तनेस उयल प्राइस केप में सामिल होने से इनकार कर दिया और आज इसके लिए पश्मी देशों की तरप से भारत की एक कंपनी पर प्रतिवंद लगा दिये गए हैं दरसल मुंबाई बेस एक कंपनी हैं जिसका नाम है गतेक सिप मैनेजमेंट और या रसिया से भारी भर कम मात्रा में प्रतिवंद लगा दिया है और स्केंड की उपर आप सब या आर्टिकल भी देख सकते हो जिसमें जानकारी दी गई है कि प्रतिवंदों के दाइरे में आने के कारण इस कंपनी ने अपना P&I जो इंसोरेंस था उसको खो दिया है जिसके कारण से इस कंपनी के टेंकर यदी रूसी तेल को ढूती थी जो की साट डॉलर पर बेरल से जादा की कीमत में खरीदा जाता था और इस साल करीब 48 टेंकरों को हमने नामित किया था जिसमेंसे चोंतिस टेंकर हमारे द्वारा इंसोर किये गई थे जिसके कारण से हमने इस कंपनी के ऊपर प्रतिवंद लगाया है पर आप सभी के स्टोपिक के अंदर क्या राय हो और अमेरिका के इन प्रतिवंदों के बाबजूत क्या भारत को अब भी रसिया से कच्चा तेल लेना चाहिए हाँ या फिन ना कमेंट बोक्स अपर आवस्तिजी का बीडियो देखने के लिए धन्यबाद जैहेंद वंद आप